नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इस मैच से रिलेटेड हर एक प्लेयर का रिसेंट फॉर्म, पिच रिपोर्ट सब कुछ आपको यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। इस चैनल पर मैं हर रोज़ T N P L, T twenty plus, country championship और हर एक इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल मैच को डिटेल्स एनालाइज करके कवर करता हूँ, इसलिए इस चैनल के साथ subscribe करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको आज टीम में पिक कर सकते हो, ये सब कुछ मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसलिए telegram channel के साथ जुड़ना भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं बांग्लादेश वोमेन्स और इंडिया वोमेन्स के बीच में first T twenty I match prediction जो खेला जाने वाला है नाइन्थ जुलाई एक बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम मीरपुर बांग्लादेश पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। बांग्लादेश पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली थोड़ा स्लो विकेट रहता है, स्पिनर का जलवा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और ये वुमेन्स का मैच है, यहाँ पर आपको उतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग नहीं देखने को मिलेगा। ऊपर से ये स्लो पिच है, यहाँ पर आपको 150 तक ही रन देखने को मिल जाएगा, उससे ज़्यादा आपको नहीं देखने को मिलेगा। इंटरनेशनल यहाँ पर छः वुमेन्स का टी ट्वेंटी मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने दो टाइम्स और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने फोर टाइम्स मैच ऑन किया है। फास्ट इनिंग्स के एवरेज स्कोर की बात करें तो 107 है। हाईएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के नाम है 140 और lowest score South Africa women's के नाम है। आप स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो, डेढ़ सौ से बिलो सिक्स टाइम रन जा चुका है और डेढ़ सौ के ऊपर अभी तक कोई रन नहीं गया, मैं आपको पहले ही बोला था। और रिसेंट कुछ मैच का रिकॉर्ड इस महीने के ऊपर आप देख सकते हो, ये मेंस का जो मैच हुआ था आ, उसका रिकॉर्ड है, ये वुमेंस का नहीं है, ध्यान दीजिएगा। और मेंस का भी आप रिकॉर्ड देख सकते हो, बांग्लादेश और इंग्लैंड के बीच में जो मैच खेला गया था उस मैच में भी आ, थोड़ा कम ही रन देखने को मिला था। यहाँ पर बांग्लादेश ने 158 किया था और इंग्लैंड ने 142 किया था, वो रन चेस नहीं कर पाया। इंग्लैंड जैसा टीम यहाँ पर भी चेस नहीं कर पाया, इसीलिए आप समझ सकते हो। फिर से यहाँ पर इंग्लैंड ने पहले बैटिंग करते हुए 117 किया था और बांग्लादेश ने वो रन चेस कर दिया था, वो भी लगभग 19 ओवर में। फिर से यहाँ पर बांग्लादेश ने 115 किया, वो मैच अफगानिस्तान ने चेज़ कर दिया, फिर भी अठारह ओवर के अंदर वो चेज़ किया था। मतलब ऑलमोस्ट हर मैच में आपको यहाँ पर थोड़ा कम ही रन देखने को मिला। मतलब यहाँ पर एक भी ऐसा मैच नहीं है जहाँ पर 160 के ऊपर स्कोरिंग हुआ, इसलिए आप समझ सकते हो यहाँ पर बॉलर और ऑलराउंडर आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकते हो, क्योंकि बॉलर और ऑलराउंडर ही आपको ज़्यादा पॉइंट देने वाला है। और ऊपर से ये वुमेंस का मैच है, यहाँ पर और भी उतना रन नहीं होता है जनरली। आप देख लेते हैं बांग्लादेश वुमेन्स की possible playing eleven with recent form. Murshida Khatun के साथ आपको शामीमा सुल्ताना को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। मुर्शिदा खातून का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो एक मैच में थर्टी किया था और एक मैच को छोड़ के इसका प्रदर्शन कुछ खास नहीं है। शामीमा सुल्ताना का भी सेम है, ऑलमोस्ट हर मैच में फ्लॉप हो गया। यहाँ पर अठारह पाँच इलेवन फोर्टीन एक बीस जीरो एक, यहाँ पर फोर्टी नाइन किया था। ये भी एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया।
शोभाना मोस्टरी को आप चाहो तो पिक कर सकते हो। ऑलमोस्ट ये हर मैच में ही ठीक ठाक स्कोरिंग करता है। यहाँ पर थर्टी, यहाँ पर ट्वेंटी सेवन को भी आप कंसिडर कर सकते हो, यहाँ पर ट्वेंटी नाइन ऑलमोस्ट हर मैच में ये कुछ ना कुछ करता है, मतलब डिसेंट स्कोरिंग आपको दे सकता है, इसलिए मोस्टरी इंपॉर्टेंट भी हो सकता है। नंबर चार पर आपको निगर सुल्ताना को देखने को मिल जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट भी होने वाले है और कीपिंग भी करने वाला है। कीपिंग से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है। आ, लास्ट जो श्रीलंका के खिलाफ जो सीरीज़ खेला गया था वहाँ पर काफ़ी अच्छा किया था, यहाँ पर सेवेंटी फाइव किया था, यहाँ पर थर्टी वन किया था, थर्टी किया था, फिफ्टी सेवन, ट्वेंटी एट, मतलब ऑलमोस्ट हर मैच में कुछ ना कुछ करता है और एक कीपिंग से भी आपको कुछ पॉइंट देने वाला है, इसलिए निगर सुल्ताना इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको फारगाना हॉक को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है। रितु मोनी को आप पिक कर सकते हो, खास करके ग्रैंड लीग में ये कभी भी आपको ठीक ठाक स्कोरिंग करते हुए देख सकते हैं। बड़ा स्कोर तो मैं आपको नहीं बोलूँगा, लेकिन फिर भी आपको ट्वेंटी फाइव या थर्टी तक स्कोर मार के दे सकते हैं। और ऊपर से ये बॉलिंग भी कर लेता है, बॉलिंग से आपको एक आधा विकेट शायद चटकाते हुए दे सकते हैं, इसलिए अगर आप चाहो तो रितु मोनी को पिक कर सकते हो और सोना अख्तर को अगर आप चाहो तो पिक कर सकते हो। ये भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। नंबर आठ पर आपको संजीदा अख्तर मेघला को देखने को मिल जाएगा। इसका आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ठीक ठाक है। इसका आ, मतलब सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, लेकिन आपका ट्रम्पिंग हो सकता है। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, पिछले दो मैच में विकेटलेस गया था, लेकिन यहाँ पर दो दो करके विकेट चटकाया। अगर आप चाहते हो इसको पिक कर सकते हो, खास करके ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद आपको सलमान खातून को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है। नाहिद अख्तर का सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है, लेकिन आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, यहाँ पर एक विकेट, यहाँ पर एक विकेट, इन दोनों मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया। लास्ट पाँच छः इनिंग्स आप उठा के देख सकते हो, यहाँ पर विकेट लेस, यहाँ पर विकेट लेस, यहाँ पर विकेट लेस, यहाँ पर विकेट लेस, यहाँ पर सिर्फ एक विकेट, यहाँ पर विकेट लेस, फिर से यहाँ पर एक विकेट। सो अगर आप चाहो तो इसको पिक कर सकते हो, बहुत ही एक्सपीरियंस बॉलर है, लेकिन रिसेंट फॉर्म काफ़ी कम है और सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है। अगर आप चाहो तो इसको ड्रॉप कर सकते हो। फाहिमा खातून, इसका सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा कम है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, यहाँ पर दो दो करके विकेट चटका कंसिस्टेंसी, और यहाँ पर भी एक विकेट चटका दिया, इसलिए फाहिमा खातून इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। और ये डेथ में भी बॉलिंग करने आ सकते हैं। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो फाहिमा खातून के साथ आपको नाहिदा अख्तर को देखने को मिल जाएगा। डेथ में फाहिमा खातून आ सकते हैं और फाहिमा खातून के साथ शायद आपको सलमा खातून को भी देखने को मिल जाएगा। और अगर मेघला डालते हैं तो मेघला को भी आपको देखने को मिल जाएगा डेथ पे। और बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलता है तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं इंडिया वुमेन्स के possible playing eleven with recent form. Smriti Mandhana के साथ आपको शेफाली वर्मा को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। स्मृति मंधाना का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा फॉर्म है।
फिलहाल इनके बारे में मैं आपको क्या ही बोलूँ, अब सभी को पता है ये किस टाइप का बैटर है। काफ़ी अच्छा फॉर्म है, आप देख सकते हो। बीच में यहाँ पर एक दो मैच में फ्लॉप हो गया, लेकिन ऑलमोस्ट हर मैच में ये स्कोरिंग करता है। और शेफाली वर्मा, लेडी वीरेंद्र सहवाग बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। बैटिंग से फॉर्म काफ़ी बढ़िया है और ये कुछ ओवर मतलब बॉलिंग भी आपको करके दे सकते हैं, लेकिन बॉलिंग का उम्मीद थोड़ा कम है, लेकिन बैटिंग से आपको ये ठीक ठाक पॉइंट दे सकता है। नंबर तीन पर आपको जेमिमा रॉड्रिगेज को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है, खास करके टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ये इसका एक अलग सा दबदबा रहता है, इसलिए रॉड्रिगेज बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है। नंबर चार पर आपको हरलीन देओल को देखने को मिल जाएगा। अगर इंडिया की टीम पहले मतलब बैटिंग करे तब उस कंडीशन में आप हरलीन दयाल को पिक कर सकते हो। ये भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेता है, लेकिन बॉलिंग से फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन बैटिंग से आपको ठीक ठाक स्कोरिंग करते हुए दे सकते हैं। आप रिसेंट फॉर्म इसका भी देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। उसके बाद आपको हरमनप्रीत कौर को देखने को मिल जाएगा। आप बॉलिंग उतना ज़्यादा नहीं डालता है टी ट्वेंटी में, लेकिन बैटिंग से आपको कंसिस्टेंसी थर्टी या फोर्टी पॉइंट आपको मतलब फोर्टी तक आपको रन मार के दे सकते हैं, इसलिए हरमनप्रीत कौर इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, यहाँ पर फिफ्टी टू थर्टीन फोर, यहाँ पर thirty three sixteen twenty one thirty two fifty six, almost हर मैच पे ये भी स्कोरिंग किया, इसलिए हरमनप्रीत सिंह इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको दीप्ति शर्मा को देखने को मिल जाएगा। ऑलमोस्ट हर मैच पे बैटिंग और बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस किया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए एक परफेक्ट मटेरियल होने वाला है। उसके बाद आपको यास्तिका भाटिया को देखने को मिल जाएगा। है तो यह ठीक ठाक प्लेयर है, मतलब बड़ा प्लेयर तो मैं आपको नहीं बोलूँगा, आ, लेकिन डिसेंट स्कोरिंग करते हुए आपको दे सकता है। लेकिन दिक्कत की बात है बहुत ही नीचे बैटिंग करना आएगा, नंबर सात पर बैटिंग करना आएगा। इसका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है, लेकिन फॉर्म भी उतना कुछ खास नहीं है। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हर मैच में बैटिंग भी नहीं मिलते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर भी बैटिंग नहीं मिला, यहाँ पर भी बैटिंग नहीं मिला, यहाँ पर भी बैटिंग नहीं मिला, और अगर मिलता भी तो है एक मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया। लेकिन इसका एक एडवांटेज क्या है, ये कीपिंग से आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है, इसलिए अगर आप चाहो तो यासिका भाटिया को पिक कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप इससे अच्छा किसी और प्लेयर के साथ जा सकते हो, जैसे कि देविका विद्या। ये आ, कुछ बैटिंग में भी आपको योगदान दे सकते हैं, हालांकि बैटिंग से उतना आ, मतलब कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन बॉलिंग से आपको ये एक आधा विकेट चटकाते हुए दे सकते हैं। और पूजा वस्त्रकर बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है, इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। अंजलि सरवानी को आप चाहो तो टीम में पिक कर सकते हो, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है। और मेघना सिंह ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है, हालांकि इसका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन यहाँ पर अच्छा कर सकता है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो मेघना सिंह के साथ आपको दीप्ति शर्मा को देखने को मिल जाएगा। डेथ में मेघना सिंह के साथ आपको पूजा वस्त्रकर को देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो।
आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको निगर सुल्ताना को देखने को मिल जाएगा, इसको आप पिक कर लेना है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है और कीपिंग से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है, इसलिए निगर सुल्ताना बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। यासिका भाटिया के बारे में मैं आपको बोल दिया, सिलेक्शन परसेंटेज आप देख सकते हो सेवेंटी फोर परसेंट है, लेकिन नंबर सात या नंबर छः पर बैटिंग करेगा, आ, इसलिए थोड़ा दिक्कत की बात है, बैटिंग ऑलमोस्ट हर मैच में नहीं मिलता है इसको और आज भी शायद नहीं मिलेगा, और अगर मिलता भी है तो फॉर्म उस तरह का नहीं है। सो अगर आप चाहते हो इसको ड्रॉप कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से स्मृति मंधाना बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है, रॉड्रिगेस बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं और शेफाली वर्मा मस्ट पिक होने वाले हैं। आप मोस्टारी को पिक कर सकते हो, ये भी ऑलमोस्ट हर मैच में ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव प्लस स्कोरिंग करते हैं, इसलिए अगर आप चाहते हो मोस्टारी के साथ जा सकते हो। हरलीन देओल को आप पिक कर सकते हो, खास करके इंडिया की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप हरलीन देओल के साथ जा सकते हो, क्योंकि ये नंबर चार पर बैटिंग करते हुए आपको दे सकते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेते हैं और काफ़ी अच्छा फील्डिंग भी कर लेता है। हालांकि फील्डिंग का बात मैं यहाँ पर नहीं करूँगा, फिलहाल बैटिंग से आपको ये बीस तीस रन इजीली मार के दे सकते हैं अगर खुद से कुछ गलती ना करे तो। अब रितुमणि को ग्रैंड लीग में ट्राई करना। ऑलराउंडर सेक्शन से दीप्ति शर्मा बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, मनप्रीत कौर बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। और अगर आप चाहो तो सलमा खातून के साथ जा सकते हो, लेकिन इसका भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार है, एक मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया। हालांकि इसका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है, लेकिन आप इसको ड्रॉप करते हुए चल सकते हो। इसका जगह आप पूजा वस्त्रकर के साथ जा सकते हो, खास करके इंडिया वुमेन्स की टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में, क्योंकि उस कंडीशन में वस्त्रकर डेथ में भी बॉलिंग करने आ सकते हैं, इसलिए मैं वस्त्रकर के साथ जा रहा हूँ। अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप हरलीन देओल को पिक कर सकते हो, अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में आप वस्त्रकर के साथ जा सकते हो। फिलहाल मैं वस्त्रकर को पिक करके चलता हूँ। बॉलिंग सेक्शन से नाहिद अख्तर के बारे में मैं आपको बोल दिया, रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार है, लास्ट पाँच छः मैच में सिर्फ दो ही विकेट चटकाया, इसलिए नाहिद अख्तर को मैं नहीं पिक करने वाला हूँ। और मेघना सिंह बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। फाइमा खातून का सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा कम है, लेकिन आपका ट्राम पिक होने वाला है। ऑलमोस्ट हर मैच में ये भी विकेट चटका देता है। और मेघला को अगर आप चाहो तो पिक कर सकते हो, इसका भी सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, दो परसेंट है, लेकिन आपका ट्राम पिक होने वाले है। और सरवानी इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है। हालांकि इसका रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन ये विकेट टेकिंग बॉलर है, ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक विकेट चटका लेता है। इसके जगह अगर आप चाहो तो मेघला के साथ भी जा सकते हो। फिलहाल मैं सरवानी के साथ ही जा रहा हूँ। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप दीप्ति शर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन मान सकते हो, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों सबको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। आप शेफाली वर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, लेकिन थोड़ा रिस्क है क्योंकि शेफाली वर्मा थोड़ा हीट और मिस टाइप का प्लेयर है, अगर चल गया तो चल गया, नहीं तो आपको लॉस करते हुए दे सकते हैं। आप स्मृति मंधाना को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, ये आपको बैटिंग से मतलब कंसिस्टेंसी स्कोरिंग करते हुए दे सकते हैं। हरमनप्रीत कौर को मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि ये बॉलिंग नहीं डालता है और नंबर पाँच पर बैटिंग करने आएगा। अगर ये बॉलिंग डालता तो ये इंपॉर्टेंट होने वाला है, लेकिन ये बॉलिंग नहीं डालेगा, सो इसलिए मैं इसको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करूंगा। आप रॉड्रिगेस को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, खास करके इंडिया की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।